हम सभी में कुछ ऐसी आदतें या बुराईयां होती है जो हमें जीवन में आगे बढ़ने से रोकती है सही आदतें हमारी सफलत के बीच भी आड़े आती है लेकिन समय पर इनका ध्यान देना जरूरी है आम तोर पर ये चार बुरी आदते हैं जो खत्रा बन सकती है पहला अपनी बात को डारेक्ट मुलाकात करके करना है हम डारेक्ट मुलाकात नहीं करते हैं ये सबसे बेकार आदत है टीम में किसी से समस्या है और आप कुछ रियक्शन देना चाहते हैं तो किसी दूसरे के माध्यम बना कर ना करें सीधे मुलाकात करें अपनी बात रखे और अपने action plan को चर्चा करें दूसरा बिना सोचे समझे गुसे में आकर या emotional होकर जवाब नहीं दे याद रखे पहले भी आपको नुकसान हो चुका है ये चीज़ करके खुच से सवाल किजी कि इस decision से नुकसान किसे होगा दीसरा लोगों पर आरोप लगाते रहते हैं यदि आप तो आप सावधान हो जाएए जो लोग अपनी गलती नहीं मानते हैं और दूसरों पर आरोप लगाते हैं वो नकारात्मत तो फैलाते हैं और चौथा यदि आप ऐसे लीडर हैं जो टीम पर जरूरत से ज्यादा नियंतरन रखते हैं तो समस्या होगी संभव है आपकी टीम टूट जाएगी तो हमेशा आजओतों का ध्यान रखें आजओतों का बदलाव करें हैबिट फोर्मिशन बहुत जरूरी है हम मिलिंगे अपने एक लिए वीडियो में धन्यवाद